स्वाकेत आप सब का हमारे चल पे गाड़ी Tata Harrier है और इस गाड़ी में चो प्रॉल्म है गाड़ी हमारे पास सर्वीस के लिए थी हमने इसका बैटरी के टर्मिनल्स रिमूफ किये थी उसके बाद से जब हमने टर्मिनल्स को फिट किये थे तब से इसका जितना भी सिस्टम है यह आप सब देखोगे TFT स्क्रीन और इन्फोटेट्मेंट सिस्टम दोनों बंद हो गए है यह टेक्नोलजी है टाटक की अगर आप बैटरी के तार हटाते हो क्या-क्या मुसीबत आ जाती है यह आप सब देखोगे पूरा स्क्रीन ही आफ हो गया सिस्टम ओनी नहीं रहा सर नेगेटिव के ताकि कोई भी सौर्ट सर्कृट ना हो उसके बाद हम सर्विस करते हैं जितने भी लगजरी गाड़ी होती है इन गाड़ियों के टर्मिनल्स रिमोफ के पूरे सिस्टम बंद हो गया पता नहीं कैसी यह टाटा जो है टेक्नलोजी यूज करती है कुछ भी सि सिस्टम रिमोफ करो बैटिके टर्मिनल्स रिमोफ किये तो सिस्टम इसका ओफ हो गया यह आफ सब देखो के यह तो गाड़ियां है पता नहीं क्या टेक्नलोजी यूज करती है गाड़ियां पाई जब होता नहीं है तो चीज ऐसी बनाओ कुछ भी रिमोफ करो टर्मिनल्स कोई भी रिमूब कर लो तो system off नहीं होना चाहिए आपने negative terminals remove किया पूरा system बंद हो गया पता नहीं क्या गाड़ी है इसलिए ये गाड़ी चलती नहीं टाटा की भार कहीं गाड़ी खड़ी हो जा कोई गाड़ी start भी नहीं कर सकता ऐसे तो गाड़ी है कोई हाथ ही नहीं लगाएगा और गाड़ी यां के मुकाबले बहुत घड़ी है technology यूज़ कर दिया ताटा अगर आपने कोई भी cover remove कर दिया वो दुबारे fit ही नहीं हो सकता ये तो इनकी condition है ये system बिलकुल ही बंद हो गया हो सकता ये system ही खराब हो गया डिफैक्ट हो गया एक आपने टर्मिनल remove किया पूरा system dead हो गया खाली battery के terminals remove किये थे तब से ये प्राव मिमारी है अभी गाड़ी के service भी नहीं कि ये तो हाल है क्या technology use करती है टाटा हो सकता है जिसका module होता है silver box वो system इसका defect हो गया contact के था भी टाटा में तो कहरें है वो system dead हो जाता है खराब हो जाता है ऐसा कौन सी technology use करती टर्मिनल हटाया और system dead हो गया जबकि बैटरी के terminals हटाने के बाद जितने भी problem होती है वो problem solve हो जाती है ये तो बैटरी के terminal हटाया नई problem हो आगे इस गाड़ी में आप जितना मर्जी design देदो लेकिन जो technology है वो system ठोस होना चाहिए अब आप सो देखोगे फैबिया खड़ी है इनके बैटरी अटाद हो जो अटाद हो गाड़ी start करो वैसे start हो जाएगी इतने तो उन्हें फंक्शन दे दिये गए है और उन गाड़ी में कोई फंक्शन नहीं होते है जबकि बैश्ट होई सारी गाड़ी है ये तो कूड़ा है एक हिसाप से तो जिसाप से इनकी technology दी जा रही है पहली गाड़ी है जिसके terminal remove करने के बाद ये problem है आज तक की अब वो system काफी ज़्यादा costly भी है थावन हजार उपे का वो parts है जो खाली बैटरी की तार अटाने से उड़ गया क्या technology यूज़ की इन्होंने इससे बड़ी है तो Chinese system दी देदे कम समसूरा चलता तो रहता कोई भी गाड़ी है तोने ज़्यादा function होगे तनी ज़्यादा इसमें problem आती है एक normal सा meter दो इंडिकेशन दो जितने use होने वाले हैं करते हैं पहले system को check करते हैं पिर आपको आगे दिखाते हैं क्या problem होगे है इसकी बैटी ट्रमिल्स रिमूब करने से अब फ़स्ट गाड़ी है जिसमें ये problem होई है हमार साथ पहली आस तक की गाड़ी है नहीं तो जितने भी आप कभी भी बैटी के ट्रमिल्स रिमूब करोगे जितने भी warning indication है ट्रमिल्स कोड़ होते हैं 100% chance होता है वो रिमूब हो जाए लेकिन इसकी ट्रमिल्स रिमूब किये ये नहीं प्रोब्म आगई इस गाड़ी में पहली है इसी गाड़ी है आप सब देखोगे और कभी भी ऐसी प्रोब्म हो तो सबसे पहले इसके फ्यूज चैक करने सी है चांज होता फ्यूज उनने के बैटरी अठाने से कोई शॉर्ट सर्कृत होता नहीं है जैसे जैसे फ्यूज लगे इस जगे इसके चार्ट दी गए है आप रीड करो प्यूज सेक करो इसका सिस्टम होता है इन्फोटेट्मेंट सिस्टम यह आप सो देखोगे बीस अंपियर का फ्यूज है पहला दूसरा तीसरा चौथा यह चौथा पहला दूसरा तीसरा चौथा यह चौथा फ्यूज है बीस नमर का फ्यूज होके है फ्यूज में कोई प्राब्म नहीं है जो प्राब्म में इसकी system में इसका silver box ये गाड़ी Tata Harrier है और इस जग इसका parts है silver box आप सब देखोगे Tata का इस parts है silver box Western Company है इस system को design and develop करती है आप सब देखोगे Western Company का इस parts है जो Western Company के दुआरा बनाया गया है इस silver box है जो complete system को control करता है इसका TFT screen और info treatment system को इस जगे ये system back side में इस जगे इसके दू screw देगे हैं एक और दो ये दोनों screw complete remove होगा तो complete इसका silver box बार रिमोग हो जाएगा आप सब देखोगे इस जगे इसके connectors दिये गए साइड में एक exhaust fan दिया गए काफी जादा system के अंदर आप सब देखोगे जो system में इसका info treatment system और TFT screen system ये system work नहीं करें गाड़ी है Tata Harrier ये इसका silver box है और ये complete defective parts है जो complete parts replace के जारा है इसका silver box इसका system होता है TFT screen और info treatment system दोनों system properly system work नहीं करें क्योंकि जो इसका silver box है ये system defect हो गया है और ये parts complete replace के जारे इसका silver box इसके system में problem आगे इतना भी info treatment system है TFT screen वो system properly work नहीं कर रहा है complete silver box को replace करने दे जिदे भी इसकी problem थी TFT screen और info treatment system ये दोनों इसकी problem थी वो resolve हो गई है आप सब देखो को दोनों system properly work रहा है TFT screen और info treatment system दोनों system properly work करें इस जगे इसका जो parts था silver box इस system में problem थी आप सब देखो कि ये parts complete replace के गया है इसका silver box और जिदे ही problem थी totally सारी problem रिजॉल्व हो गई आप सब देखो पूरा system properly work कर रहा है ये गाड़ी थी TATA Harrier और इस गाड़ी में जो problem थी आप सब देखो जीतना भी इसका TFT screen था info treatment system था वो system ही dead हो गया था अब जीतना भी system था silver box वो system replace करवा के दिया भी हमने थान हजार रुपे का पार्ट से इसका silver box का वो parts defect हो गया पता नहीं कैसी technology इस गाड़ी में हमने लगा के दिया है उस system को replace करवाया आपने देखा भी system इसका silver box ऐसी ऐसी technology है जो यूज करती है अगर पता है आपको जो system defect होने वाले इसमें कोई ऐसा system दो ताकि वो system खराब ही नहीं कोई system दे दो बैटरीज दे दो ताकि जो system में कभी भी defect नहीं हो सिस्टम है अपने बैटरी की टर्मिनल्स रिमॉफ किये complete system ही डैड हो गया और यह थी टार्टा complete का ठावन जार रुपे का चूना लग चुगा है आप सब देखोगे पूश स्टार्ट बटन को प्रेस करना है और सारे बार्निंग इंडिकेशन इसके क्लस्टर मीट में आ जाएंगे आप सब देखोगे पहले जो प्रॉब्लम थी टर्मिनल्स हमने रिमॉफ किया था तो जितना भी टी एफ्टी स्क्रीन है और इंफोटेट्मेंट सिस्टम दोने सिस्टम डैड हो गए थे यह थी टार्टा हैरियर और अठावन अजार रुप कंप्ली तामीटल रुपे का फास में रिंपलेस करवा करें देना पड़ रिजु गलती हमारे सोी है क्वेस्टी इसके लिए टाटा सब्स करने थे बाद छोड़ी थोडी आगे आगे नई तो हमने ट्रमिनलस की थे उसके बाद सिस्टम ही नहीं आ रहा यह तो ने तो टाट अब पूरा सिस्टम ही डेड हो गया, अब वो सिस्टम हो रेप्लेस करवा के दिया है, होता है, कभी-कभी लॉसेस हो जाता है, उमीद नहीं थी, इतना बड़ा हो जाएगा, मिलना मिलाना कुछ ही नहीं था, सर्विस पे गाड़ी आई थी, ठाओन गारोपे का चूना लगव भी नहीं करेगा, कोई चान? झाल झाल झाल